केजरीवाल को बड़ी राहत, ईडी समन केस में बड़ी जीत, राउज एवेन्यू कोर्ट ने दी जमानत। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने सीएम अरविंद केजरीवाल को पिछले दिनों झटका देने के बाद आज शनिवार 16 मार्च को बड़ी राहत दी है। दरअसल मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश हुए। कोर्ट ने केजरीवाल को 15,000 रुपये मूल्य के जमानती बॉन्ड और 1 लाख रुपए के निजी मुचलके पर जमानत दे दी। जांच एजेंसी द्वारा उन्हें जारी किए गए समन का अनुपालन न करने के आरोप वाली ईडी की शिकायतों पर राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को आज शनिवार को पेश होने को कहा था। पिछली बार केजरीवाल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसमें भाग लिया था, जिसके बाद वह आज शारीरिक रूप से कोर्ट में पेश हुए और बेल बॉन्ड जमा किया। वहीं मामले को लेकर सीनियर वकील रमेश गुप्ता और आप लीगल हेड संजीव नारसियार ने क्या कुछ बताया, सुनिए।
आज चूंकि हमारी रिवीजन में हमने रिक्वेस्ट की थी कि नीचे की प्रोसीडिंग स्टे की जाए, कल 6 बजे जज साहब ने कहा कि नहीं, मैं आपकी स्टे एप्लीकेशन को डिसमिस करता हूं। आज चूंकि मैटर लगा हुआ था तो और डायरेक्शन थी केजरीवाल जी को अपीयर होने के लिए, हालांकि सेशन जज ने कहा था कि अगर आप चाहो तो एग्जेम्पशन एप्लीकेशन मूव कर सकते हो अपीयरेंस के लिए, तो वो जज डिसाइड करेगी। पर हमने आज मिस्टर केजरीवाल अपीयर हुए हैं, 15, क्योंकि बेलेबल ऑफेंस है तो 15-15 हजार के दो अलग अलग केसों में बॉन्ड और श्योरिटी बॉन्ड दिए जो एक्सेप्ट कर लिए हैं। हमने एक एप्लीकेशन लगाई है 207 और 91 सीआरपीसी में कि हमारे को डेफिशिएंट कॉपीज सप्लाई की जाए जो इन्होंने रिलाई की हुई हैं। और ईडी ने एक एप्लीकेशन लगाई है 294 सीआरपीसी में कि अक्यूज को कहा जाए कि डॉक्यूमेंट्स का एडमिशन और डिनायल करे। इसके लिए दोनों के एप्लीकेशंस में रिप्लाई और बहस के लिए 1 अप्रैल की डेट जज साहब ने दी है 10:15 बजे।
तो क्या मुख्यमंत्री जी को अब दोबारा आना नहीं पड़ेगा?
अगर उनकी एग्जेम्पशन हुई या वीडियो के थ्रू कॉन्फ्रेंसिंग अलाउ हुई तो ठीक है, नहीं तो कानून में तो हर डेट पे आना ही पड़ता है।
ईडी के समन्स के बारे में हमारा बिल्कुल क्लियर कट स्टैंड है कि वो एज पर लॉ नहीं है, इलीगल है, तो उसको अब ऑनरेबल कोर्ट डिसाइड करेगी, क्योंकि ईडी कोर्ट में आ गई है, हम लोगों को कोर्ट में पूरा फेथ है, ईडी भी कोर्ट में आ गई है, तो कोर्ट अब जो भी डायरेक्शन देगी, जो भी डिसीजन होगा कोर्ट का, उसके अकॉर्डिंगली अगला डिसीजन हमारा रहेगा। सीएम साहब कोर्ट से निकल गए हैं और बेल बॉन्ड उनके एक्सेप्ट हो गए हैं, इसलिए बाकी प्रोसीडिंग जो है वो चल रही है। देखिए, कोर्ट ने आज सम्मन किया था सीएम साहब को, और सीएम साहब ने पिछली बार क्योंकि वीसी से अटेंड किया था, तो सीएम साहब को जब डायरेक्शन हुई थी तो सीएम साहब ने कहा था मैं फिजिकली अपीयर हूँगा, उसको फॉलो करते हुए आज सीएम साहब अपीयर हुए और बेल बॉन्ड अपने सबमिट किए, बेल ग्रांट हुई, और उसके बाद सीएम साहब क्योंकि बाकी प्रोसीडिंग अभी चल रही हैं तो सीएम साहब अपना कोर्ट के ऑर्डर को ओबे करते हुए कोर्ट में अपीयर होके अपनी उनको बेल बॉन्ड एक्सेप्ट करने के बाद सीएम साहब निकल गए।
बता दें कि अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली एक्साइज पॉलिसी केस में राउज एवेन्यू कोर्ट द्वारा उन्हें जारी किए गए समन को सेशन कोर्ट में चुनौती दी थी। राउज एवेन्यू कोर्ट ने केजरीवाल को 16 मार्च को अदालत में पेश होने के लिए बुलाया था। केजरीवाल ने आज याचिका में कहा था कि उन्हें 16 मार्च के लिए पेशी से छूट दी जाए और उनके वकील को प्रतिनिधित्व करने की अनुमति मिले। केजरीवाल की इस याचिका का ईडी ने विरोध किया था।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। खबरों से जुड़े अन्य अपडेट्स के लिए बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।